जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Chunnu GK centre पर। मैं राकेश कुमार राय और चुन्ना आपके लिए एडिटोरिया से बिहार तथ्य संग्रह लेकर आया हूँ, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट और अच्छी बुक है आपकी परीक्षा के लिए। इसमें टॉपिक वाइज, लाइन वाइज सब कुछ समझाया गया है। तो चलिए, आज का जो टॉपिक है मध्यकालीन बिहार का इतिहास है। प्राचीन बिहार का इतिहास मैंने आपको पढ़ा दिया है भाग एक और भाग दो में। तो चलिए इसमें हम लोग पढ़ेंगे तुर्क शासन में बिहार, सिख धर्म, स्थानीय वंश, सल्तनत काल में बिहार, अफगान शासन में बिहार और मुगल काल में बिहार। तो चलिए इसमें टॉपिक वाइज पढ़ेंगे, पार्ट वाइज पार्ट में डाल रहा हूँ आपकी परीक्षा के लिए। सबसे पहले पढ़ेंगे तुर्क शासक यानी बख्तियार खिलजी के बारे में। बिहार में तुर्क सत्ता की स्थापना का वास्तविक श्रेय बख्तियार खिलजी को जाता है। बख्तियार खिलजी कुतुबुद्दीन ऐबक का दास था, ठीक है। और बख्तियार खिलजी, एक मिनट, बख्तियार खिलजी के आक्रमण के समय बिहार में छोटे छोटे शासकों का शासन था और उत्तर बिहार में कर्नाट वंश का शासन था। बख्तियार खिलजी की पहली महत्वपूर्ण सफलता उदंतपुरी बिहार यानी बिहार शरीफ की विजय थी, जो ग्यारह सौ अंठानवे ईस्वी में हुई थी। बख्तियार खिलजी ने उदंतपुरी के साथ नालंदा एवं विक्रमशिला विश्वविद्यालय को भी नष्ट कर दिया। इन विश्वविद्यालयों में उसने आग लगवा दिया था। सन बारह सौ तीन ईस्वी में नदिया यानी बंगाल पर चढ़ाई की, जो सेन वंश की राजधानी थी। उस समय सेन वंश का शासक लक्ष्मण सेन था। लक्ष्मण सेन बिना लड़े ही डरकर भाग गया और बख्तियार ने इस क्षेत्र पर अधिकार कर लखनौती को अपना राजधानी बनाया। बख्तियार की हत्या उसके एक अधिकारी अली मर्दान ने कर दी और उसके शव को बिहार शरीफ के इमादपुर में दफनाया गया। चलिए आगे देखते हैं। स्थानीय वंश में कर्नाट वंश था बिहार में, मिथिला का कर्नाट वंश। पाल वंश के पतन के दौरान में तिरहुत मिथिला क्षेत्र में कर्नाट वंश का उदय हुआ, ठीक है। आप देख रहे हैं एडुटेरिया बिहार तथ्य संग्रह। तो कर्नाट वंश के संस्थापक थे नान्य देव और कर्नाट वंश की राजधानी सिमरावगढ़ थी, जो वर्तमान में नेपाल में है। और बख्तियार खिलजी के बिहार अभियान के समय कर्नाट शासक नरसिंह देव ने उसे नजराना भेंट कर सहयोग किया था, क्योंकि कर्नाट वंश का सेन वंश से संघर्ष चलता रहता था। कर्नाट वंश पर तुर्क सेनापति तुगरिल तुगन के अभियान की चर्चा तिब्बती धर्मस्वामी ने की है।
सामान्यतः दिल्ली के साथ कर्नाट वंश का संबंध नजराना एवं भेंट का था, परंतु गियासुद्दीन तुगलक ने बंगाल अभियान के यानी तेरह सौ चौबीस पच्चीस के क्रम में कर्नाट क्षेत्र पर विजय प्राप्त कर लिया और गियासुद्दीन के अभियान के समय कर्नाट वंश का शासक हरिसिंह देव था। हरिसिंह देव बारह सौ उनासी से बारह सौ पैंतीस, तेरह सौ पैंतीस तक शासन किए इन्होंने और ये समाज सुधारक भी थे। और हरि सिंह इस वंश का अंतिम शासक था और उसके समय पंजी प्रबंध का विकास हुआ था। सल्तनत काल में बिहार, सल्तनत काल में बिहार, इसको थोड़ा हटा देते हैं। दिल्ली के सुल्तान एवं बंगाल शासकों के बीच निरंतर होने वाले संघर्ष में बिहार लंबे समय तक युद्ध का अखाड़ा बना रहा। इल्तुतमिश दिल्ली सल्तन, सल्तनत का प्रथम सुल्तान था जिसने बिहार पर आक्रमण किया और उसने बारह सौ पच्चीस ईस्वी में बंगाल एवं बिहार पर अधिकार किया, परंतु यह अधिकार उसके उत्तराधिकारी के समय खत्म हो गया। तुगलक काल में बिहार पर सुल्तानों का वास्तविक नियंत्रण हुआ और तेरह सौ चौबीस से पच्चीस में गियासुद्दीन तुगलक ने कर्नाट क्षेत्र पर विजय प्राप्त की। आगे बढ़ते हैं। फिरोज शाह तुगलक भी अपने बंगाल अभियान बारह तेरह सौ उनसठ के समय बिहार आया था और पटना और गया से उसके अभिलेख प्राप्त हुए। राजगीर के जैन मंदिर के अभिलेखों में उसके द्वारा अनुदान देने के प्रमाण मिले हैं। तुगलक काल में बिहार की राजधानी बिहार शरीफ थी। उस काल में बिहार शरीफ का नगर बौद्ध धर्म का प्रमुख केंद्र था। तुगलक काल में बिहार के प्रशासकों में सबसे महत्वपूर्ण नाम मलिक इब्राहिम का है, जो मलिक बयां कहलाते थे। इनका मकबरा बिहार शरीफ में पहाड़ी पर स्थित है। तेरहवीं शताब्दी के मध्य में मिनहाज की रचना तबकाते नासरी में बिहार में नाम बिहार नाम का उल्लेख मिलता है। अब है अफगान शासन में बिहार। सिकंदर लोदी ने चौदह सौ पंचानवे छियानवे में दरिया खान नूहानी को बिहार में प्रशासक राज्यपाल प्रशासक यानी राज्यपाल नियुक्त किया और इब्राहिम लोदी की मृत्यु के बाद दरिया खां नूहानी का पुत्र बहार खां नूहानी ने स्वतंत्र सत्ता की घोषणा कर दी। और दूसरी ओर अफगान शासक मोहम्मद लोदी बाबर से बचने के लिए बिहार आ गया और बाबर ने पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में घाघरा के युद्ध में बिहार के इन अफगानों को पराजित कर दिया। चलिए आगे चलते हैं। घाघरा युद्ध के बाद बिहार में शेरशाह के नेतृत्व में पुनः अफगानों का उदय हुआ। अब आ जाओ शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी का जन्म चौदह सौ छियासी ईस्वी में हुआ। उसके पिता का नाम था हसन खां, जो सासाराम के जागीरदार थे। शेरशाह के बचपन का नाम फरीद खां था। बहार खां नूहानी ने फरीद खां को शेर खां की उपाधि दी और शेर खां ने नूहानियों के पतन के बाद बहार खां की विधवा दुदू बेगम से विवाह कर बिहार क्षेत्र को अपने अधीन कर लिया।
शेर खां ने पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में सूरजगढ़ की लड़ाई में बंगाल को पराजित कर उसे उस पर अधिकार कर लिया और पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में चौसा के युद्ध में हुमायूं को पराजित कर शेरशाह की उपाधि धारण की और पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में कन्नौज यानी बिलग्राम युद्ध में हुमायूं को पराजित कर उसने दिल्ली में सूर्यवंश की स्थापना की। पंद्रह सौ इकचालीस ईस्वी में शेरशाह ने पटना का दुर्ग बनवाया तथा इस नगर को बिहार की राजधानी बनाया। इसका वर्णन अब्दुल्ला के तारीख दाऊदी में मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शेरशाह ने पंद्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में रायसेन, पंद्रह सौ चौवालीस में मारवाड़ विजय किया और पंद्रह सौ पैंतालीस ईस्वी में कालिंजर अभियान में गोला फटने से वह घायल हो गया, उसकी मृत्यु हो गई। शेरशाह ने अपने जीवन काल में ही सासाराम में इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला पर आधारित मकबरा का निर्माण प्रारंभ करवाया और शेरशाह की मृत्यु के बाद उसके पुत्र इस्लाम शाह ने उसे बनवाया और कृत्रिम झील के मध्य स्थित यह इमारत आकार में अष्टकोणीय है एवं लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शेरशाह ने बिहार में रोहतास किला भी बनवाया और शेरशाह ने जब्ती प्रणाली चलाई जिसमें भूमि की माप के आधार पर लगान निर्धारण किया जाता था और बाद में इसे अकबर ने अभी अपनाया। शेरशाह का शासन सुव्यवस्थित शासन प्रणाली के लिए प्रसिद्ध था। उसने संचार व्यवस्था, डाक व्यवस्था, सैन्य व्यवस्था और राजस्व व्यवस्था में व्यापक सुधार किए थे। शेरशाह के बाद उसका पुत्र जलाल खां इस्लाम शाह की उपाधि के साथ गद्दी पर बैठा। बाद में सूर्यवंश तीन भागों में बंट गया। पंद्रह सौ पचपन ईस्वी में मच्छीबार एवं सरहिंद के युद्ध में हुमायूं ने सिकंदर सूरी को पराजित कर सूर्यवंश का अंत कर दिया। अब मुगल काल में बिहार। शेरशाह की मृत्यु के बाद कुछ वर्षों तक सूर्यवंश की सत्ता बनी रही, लेकिन पंद्रह सौ पचपन छप्पन में मुगल राज्य की पुनः स्थापना हो गई। दिल्ली में मुगल राज्य की पुनः स्थापना के समय बिहार में ताज खां करारानी के नेतृत्व में एक अफगान राज्य का गठन हुआ और ताज खां करारानी ने अकबर के प्रति सम्मान की नीति अपनाई, लेकिन उसके पुत्र दाऊद खां करारानी ने इसका विरोध किया और अकबर ने उसे दंडित करने के लिए स्वयं आक्रमण किया। उसके बाद पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में उसने पटना को जीत लिया और दाऊद खां को पटना छोड़कर भागना पड़ा। दाऊद खां बिहार का अंतिम अफगान शासक सिद्ध हुआ और पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी में बिहार को मुगलों द्वारा एक सूबा प्रांत का दर्जा दिया गया और अकबर द्वारा मुनीम खां को बिहार का गवर्नर बनाया गया और अकबर के समय राजा मान सिंह को बिहार का प्रांतपति पंद्रह सौ सतासी ईस्वी से पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी तक बनाया गया। मान सिंह के समय मुगल साम्राज्य बिहार में काफ़ी मजबूत हो गया था। मान सिंह के समय रोहतास को बिहार की राजधानी बनाया गया।
जहांगीर के समय छोटा नागपुर के क्षेत्र पर मुगलों का अधिकार स्थापित हुआ और इस क्षेत्र से मुगल को हीरा और सोना प्राप्त होता था। जहांगीर ने 1621 ईस्वी में राजकुमार परवेज को बिहार का प्रांतपति बनाया। इसके बाद वह पद केवल राजकुमारों को ही दिया जाने लगा। औरंगज़ेब ने प्रिय पुत्र राजकुमार आजिम को सत्रह सौ दो ईस्वी में बिहार का प्रांतपति यानी सूबेदार नियुक्त किया और अजीम ने पटना का नाम अजीमाबाद कर उसे सौंदर्यीकरण कराया। उत्तर मुगल काल के शासक फर्रुख सियर ने सत्रह सौ तेरह ईस्वी में पटना में अपना औपचारिक राज्याभिषेक करवाया और वह पहला मुगल सम्राट था जिसका राज्याभिषेक बिहार में हुआ। शाह आलम द्वितीय का भी विधिवत राज्याभिषेक सत्रह सौ इक्कीस इकसठ ईस्वी में पटना में हुआ था। औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद कमज़ोर होती सत्ता में बिहार बंगाल का भाग बन गया और मुर्शिद कुली खां सत्रह सौ सत्ताईस ईस्वी तक बिहार, बंगाल, उड़ीसा का सूबेदार रहा और उसके बाद सरफराज खां नवाब बना। अलीवर्दी खां ने गिरिया के युद्ध सत्रह सौ चालीस ईस्वी में सरफराज खां को पराजित किया और बंगाल का नवाब बन गया। उसने मुगल सम्राट को दो करोड़ रुपए देकर अपने पद को स्थायी बना दिया। सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में अलीवर्दी खां की मृत्यु तक बिहार, बंगाल एवं उड़ीसा क्षेत्र पर उसका प्रत्यक्ष नियंत्रण रहा। तो ये था आपका BIHAR GK यानी बिहार सामान्य परिचय। तो कल हम लोग देखेंगे सिख धर्म के बारे में। एक मिनट, छोटा सा है तो इसको ख़त्म कर ही देते हैं क्योंकि लंबा वीडियो बनता है तो थोड़ा सा देखने में भी दिक्कत होता है, इसको ख़त्म कर देते हैं। सिख धर्म और बिहार। सिख धर्म के संस्थापक, एक मिनट कहाँ गया रे, हाँ यहीं। सिख धर्म के संस्थापक, ठीक है, गुरु नानक देव थे। जिन उन्होंने बिहार में गया, राजगीर, पटना, मुंगेर मुंगेर, भागलपुर आदि की यात्रा की थी और सिख धर्म के नौवें गुरु श्री तेग बहादुर भी सासाराम गया होते हुए पटना आए थे और यहाँ वे अपनी पत्नी गुजरी देवी को छोड़ गए थे, जो माँ बनने वाली थी। और वही पटना में गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ। सिख धर्म के दसवें एवं अंतिम गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना में 26 दिसंबर सोलह सौ छियासठ ईस्वी को हुआ था। गुरु गोविंद सिंह सोलह सौ छिहत्तर ईस्वी में दसवें गुरु बने तथा सोलह सौ निन्यानवे में उन्हें खालसा पंथ की स्थापना की। और तख्त श्री हरमंदिर पटना साहिब सिख मंदिर का प्रमुख तीर्थ स्थल है। इसका निर्माण महाराजा रंजीत सिंह ने करवाया था। उसके बाद कल का टॉपिक रहेगा आधुनिक बिहार, जिसमें हम लोग यूरोपीय कंपनी का प्रवेश, जनजातीय विद्रोह, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति और बिहार राष्ट्रीय आंदोलन और पृथक बिहार का गठन देखेंगे। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।